हेलो फ्रेंड्स, DRISHTI में आपका स्वागत है और मैं हूं आनंद। दोस्तों, इस वीडियो में मध्य प्रदेश मुख्य परीक्षा के वर्ष 2017 में पूछे गए कुछ प्रश्नों पे हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, हमने काफी चर्चा पिछले वीडियोस में की है, जहां पर उत्तर कैसे लिखा जाए या किसी पूछे गए प्रश्न के साथ में कौन-कौन सी अवधारणाएं जुड़ी हैं, उस पर हमने बात पहले की है। दोस्तों, उसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और हमारे सामने जो पहला प्रश्न है वो ये है, प्रवसन क्या है, जिसको हम माइग्रेशन कहते हैं, माइग्रेशन क्या है और मध्य प्रदेश में प्रवसन की क्या स्थिति है, इस पे हमें दोस्तों उत्तर लिखना है। दोस्तों, इस उत्तर को लिखने से पहले हम जरा प्रवसन के कंसेप्ट मतलब अवधारणा की बात करते हैं। दोस्तों, उसके बाद उत्तर में क्या लिखा जाएगा उसकी बात करेंगे और अंत में और साथ ही साथ भी कुछ अतिरिक्त जानकारी अगर होगी तो उसकी हम बात दोस्तों इसमें करेंगे। दोस्तों, पहली बात तो है कि प्रवसन क्या है, ये कंसेप्ट, आइए इसकी बात करते हैं। दोस्तों, किसी भी देश या राज्य में अगर हम देखें तो मान लीजिए एक ग्रामीण क्षेत्र है और ये शहरी क्षेत्र है। दोस्तों, ऐसा होता है बहुत बार कि ग्रामीण जनसंख्या शहरों की ओर माइग्रेट करती है, वो पलायन करती है या प्रवसन करती है, माइग्रेट करती है। क्यों? क्योंकि शहरों में बेहतर सुविधाएं मिलती हैं उनके बच्चों को, शिक्षा की, स्वास्थ्य की। शहरी क्षेत्रों में रोजगार के अवसर भी ज्यादा देखने को मिलते हैं। दोस्तों, ऐसा भी होता है ग्रामीण क्षेत्रों में जो जात पात की अवधारणा है काफी प्रबल होती है और ऐसा होता है कि बहुत बार इससे बचने के लिए भी कोई समुदाय शहरों की ओर जाता है, क्योंकि शहरों में आमतौर पे जात पात से ज्यादा यहाँ पर आर्थिक आधारों पर आर्थिक आधारों पर लोगों के बीच में जुड़ाव होता है। दोस्तों, ग्रामीण से ग्रामीण क्षेत्रों में भी रोजगार के लिए या आमतौर पे विवाह उपरांत महिलाओं के माइग्रेशन को देखा जाता है। दोस्तों, हालांकि शहरी से ग्रामीण क्षेत्रों का जो प्रवासन है वो न्यूनतम है, नाम मात्र है। मान लीजिए कोई ऐसी नौकरी लग जाए किसी क्षेत्र में, कोई ऐसा उद्योग लग जाए उस क्षेत्र में, हो सकता है कि शहरों से कुछ लोग ग्रामीण क्षेत्रों में माइग्रेट करें, बट आमतौर पे ये देखने को मिलता है कि ग्रामीण क्षेत्रों से शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, परिवहन के लिए, बेहतर सुविधा के लिए, विवाह के उपरांत, इन सभी उद्देश्यों से दोस्तों प्रवासन होता है। दोस्तों यदि मध्य प्रदेश की हम बात दोस्तों करें, दोस्तों मध्य प्रदेश में एक बड़ी जनसंख्या, एक बड़ा भाग आदिवासी है। दोस्तों आदिवासियों के जमीनों के ऊपर बहुत पूंजीपतियों ने आघात किए हैं, खनन के लिए को लेकर हो या अन्य उद्योगों को लेकर हो। तो मध्य प्रदेश में अगर देखें पर्टिकुलरली आप, तो ऐसा हुआ है कि आदिवासियों का प्रवासन शहरों की ओर हुआ है, क्योंकि उनकी भूमि से उनका विखंडन कर दिया गया, उनका विस्थापन कर दिया गया। दोस्तों विकासात्मक परियोजना के लिए भी लोगों का विस्थापन होता है, भूमि को लोग खरीद लेते हैं या सरकार भी, मान लीजिए अगर हम बात करें बेतवा केन परियोजना की, तो बेतवा केन परियोजना के बाद पन्ना जो बाघ अभ्यारण्य है उस क्षेत्र में जो जल का विस्तार होगा, काफी गांव डूबेंगे, तो अल्टीमेटली पलायन तो बाकी जिलों में होगा ही या फिर बाकी राज्यों में भी तो होगा। तो ऐसा हुआ है कि एक तो आदिवासियों की भूमि हो या अन्य विकासात्मक कार्य हो। दोस्तों नर्मदा बचाओ आंदोलन आपने सुना होगा, तो नर्मदा नदी पर जो बांध बना और उसके लिए भी या उसके कारण भी विस्थापन हुआ, जिसके बाद प्रवासन वहां से लोगों का हुआ। दोस्तों इसीलिए हम कह सकते हैं कि विकासात्मक परियोजनाओं के फलस्वरूप भी आप देखेंगे कि प्रवासन हुआ है। दोस्तों इसके अलावा हमने देखा कि बेहतर सुविधाएं हैं, रोजगार है, आर्थिक आधार हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि जो विवाह या सामाजिक परिवर्तन है, इन सभी आधारों पर दोस्तों आप देखेंगे प्रवासन होता है। और मध्य प्रदेश की हम दोस्तों बात करें तो मध्य प्रदेश में इन सभी कारणों से दोस्तों मध्य प्रदेश में प्रवासन हुआ है। दोस्तों राज्य सरकार ने अगर आप देखें रोजगार सेतु नाम का ऐप बनाया है मध्य प्रदेश सरकार ने। उसका रीजन ये है दोस्तों, करीब तेरह लाख मजदूरों की संख्या आंकी गई है जो लौटे हैं मध्य प्रदेश में वापस। जब कोरोना का दौर आया, अलग अलग राज्यों से उनकी रोजगार का उनकी क्षति हुई, मजदूरों ने वापस अपने घर अपने राज्य पलायन किया, उनकी संख्या लगभग तेरह लाख आंकी गई है। दोस्तों होता यह भी है कि ये रोजगार मिलने से भी प्रवासन होता है, रोजगार नहीं मिलने से वापस अपने गांव, अपने राज्य लोग लौटते हैं। तो वहां पर दोस्तों एक समस्या ये आती कि जहां पर लोग लौटे हैं उनके लिए वहां पे रोजगार की स्थितियां कैसे उत्पन्न की जाएं। दोस्तों ये एक बड़ी समस्या मध्य प्रदेश में देखने को मिली है कि इसके लिए सरकार ने, देखिए भारत सरकार की बात करें तो भारत सरकार ने ई श्रम पोर्टल नाम के पोर्टल की आ, का निर्माण किया है या उसका शुरू किया है। यदि हम मध्य प्रदेश सरकार की बात करें तो राज्य सरकार ने रोजगार सेतु नाम से पोर्टल बनाया है ताकि जो प्रवासन के बाद जो लोग वापस लौटे हैं उनको रोजगार उपलब्ध कराया जा सके। दोस्तों ये है प्रवासन की परिभाषा और मध्य प्रदेश को लेकर आप देखेंगे कुछ कारण इसमें कॉमन है भारतवर्ष में, किंतु मध्य प्रदेश की दोस्तों बात करें तो आमतौर पे अगर आप देखेंगे कि आमतौर पे जो पलायन है वो आदिवासियों का भी है, विकासात्मक कार्यों के लिए भी है, बांध परियोजना के लिए भी है, बेतवा केंद्र परियोजना के कारण भी प्रवासन आपको देखने को मिलता है। इन सभी दोस्तों कारणों से आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश में प्रवासन काफी व्याप्त है और वहां से मध्य प्रदेश से आप देखेंगे राजस्थान हो या उत्तर प्रदेश हो या अन्य महाराष्ट्र के जिले हो, इन सभी राज्यों में दोस्तों लोग रोजगार के लिए माइग्रेट करते हैं। दोस्तों जैसे जैसे गलियारे बनेंगे, मध्य प्रदेश का अपना विकास होगा इंफ्रास्ट्रक्चर के बाद में, तो संभावना है कि प्रवासन की समस्या जो है वो कम होगी। अब दोस्तों हमने कंसेप्ट की बात तो यहाँ पे कर ली है, अब जरा बात करते हैं इसके उत्तर की। दोस्तों इस प्रश्न के दो भाग हैं, पहला तो स्पष्ट प्रश्न ही है कि प्रवासन क्या है और दूसरा है कि मध्य प्रदेश में प्रवासन की क्या स्थिति है, क्या कारण है, क्या स्थितियां हैं, उसको आपको बताना है। दोस्तों हमने यहाँ पे आंकड़े भी देखे कि करीब तेरह लाख लोग, हालांकि प्रवासन जो होता है उन सभी का आंकड़ा इतना स्पष्ट उपलब्ध नहीं होता, लेकिन कोविड के बाद ये पता चला कि तेरह लाख लोग मध्य प्रदेश के जो लोग थे, कर्मचारी थे, मजदूर थे, वापस आए। तो कुछ आंकड़ों से भी अपनी बात को हम बेहतर रूप से रख सकते हैं। दोस्तों यहाँ देखें आप कि हमारा जो मुद्दा यहाँ पर है, हम पहले लिखेंगे प्रवासन क्या है। तो हमारे उत्तर का दोस्तों सौ शब्दों में आपको उत्तर देना है। तो इसमें आप करीब चालीस शब्दों में प्रवासन क्या है, उसके शॉर्ट में क्या कारण है, उसकी बात करेंगे। दोस्तों अगले साठ शब्दों में आप मध्य प्रदेश की जो स्थिति है उसकी बात करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इसमें कोई ऐसा समाधान, कोई ऐसा आंकड़ा हो उसको आप पेश करेंगे। दोस्तों उसके बाद आपका जो उत्तर है वो सौ शब्दों का पूरा हो जाएगा।
दोस्तों पहले बात करते हैं प्रवासन क्या है। आप देखें दोस्तों कि एक क्षेत्र से, एक राज्य से अन्य राज्यों या दूसरे जिले या स्थानों पर लोगों का जो पलायन है उसे प्रवासन कहा गया है, माइग्रेशन कहा गया है। ये प्रवासन या तो रोजगार के लिए हो सकता है, बेहतर सामाजिक स्थिति के लिए हो सकता है, बेहतर आर्थिक लाभ के लिए हो सकता है, या फिर दोस्तों ये कुछ सामाजिक जो परिवर्तन होते हैं, विवाह आदि होते हैं, उनके कारण भी होता है। दोस्तों ये हमारे उत्तर का पहला भाग बनेगा जिसमें आप बताएंगे परिभाषा और कुछ शॉर्ट में बातें कि ऐसा क्यों होता है। दोस्तों अब आते हैं कि मध्य प्रदेश में इसके क्या कारण हैं, इस पे हम जरा बात करें। दोस्तों मध्य प्रदेश में आप बताएंगे कि चूंकि झाबुआ जिला है, अलीराजपुर जिला है या अन्य जो जिले हैं उनमें विकास की स्थिति दोस्तों काफी खराब है। अगर आप बाकी जिलों से कंपेयर करेंगे, अगर आप इंदौर को देखेंगे, उज्जैन को देखेंगे, ग्वालियर को देखेंगे या जो बाकी हमारे जिले उनको देखेंगे, तो उनकी तुलना में जो आदिवासी बहुल जिले हैं, अलीराजपुर है, झाबुआ है, उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति दोस्तों बहुत अच्छी नहीं है। दोस्तों मध्य प्रदेश संसाधनों में परिपूर्ण है और इन क्षेत्रों में आमतौर पे निवेशकों की निगाह होती है जमीन को लेने में, उत्पादन करने में। इनका सबसे बड़ा दुष्परिणाम दोस्तों होता है आदिवासियों के ऊपर और वहां से उनका पलायन या प्रवासन शुरू हो जाता है। दोस्तों विकासात्मक हमने बात की तो आप बताएंगे कि कैसे विकासात्मक परियोजनाओं के कारण, इसमें एग्जाम्पल दे सकते हैं आप कि नर्मदा नदी पर बांध हो या बेतवा केन नदी जोड़ो परियोजना हो, इन दो प्रमुख परियोजना से या एक परियोजना बन चुकी है, दूसरी अभी उसके लिए मंजूरी मिल चुकी है, तो इससे होगा क्या कि काफी विस्थापन होगा जो पलायन या प्रवासन को जन्म देगा। दोस्तों आप बताएंगे कि आदिवासियों की भूमि से या भूमि पर जो अतिक्रमण है उससे आदिवासियों का पलायन है। दूसरे जिलों में बेहतर सुविधाएं हैं, स्वास्थ्य है, जागरूकता बढ़ने से भी दोस्तों लोग शिक्षा आदि के लिए प्रवासन करते हैं। दोस्तों ये मध्य प्रदेश की स्थिति है कि मध्य प्रदेश में जो डेटा आया करीब तेरह लाख लोग वापस लौटे। इसका मतलब ये हुआ कि तेरह लाख लोगों ने कम से कम तो प्रवासन पिछले कुछ वर्षों में किया होगा और अब वो अपने राज्य लौटे हैं, किंतु उनके पास कोई विशेष काम नहीं है। दोस्तों इसीलिए ये महत्वपूर्ण है कि लोगों को उनके जिले या उनके गांव के समीप ही कार्य दिया जाना चाहिए। दोस्तों इससे राज्य की बेरोजगारी की समस्या दूर होगी, राज्य में उत्पादन होगा, राज्य में मांग बढ़ेगी और दोस्तों एक सामाजिक सुरक्षा भी उन लोगों को मिलेगी जो राज्य में पूर्ण सुविधा नहीं मिलने के कारण दूसरे राज्यों में पलायन कर रहे थे। दोस्तों ये सारे कारण हैं, ये सारी स्थितियां हैं। मध्य प्रदेश की बात करें तो पर्टिकुलरली आप इन एग्जाम्पल्स को जरूर दें, चाहे वो नर्मदा का हो, बेतवा केन का हो, सामाजिक परिवर्तन हो या फिर आदिवासियों की जो सहरिया आदिवासी समूह है उनका काफी पलायन मध्य प्रदेश में देखने को मिला है। और आप बता सकते हैं कि कोविड या किसी महामारी के कारण भी दोस्तों प्रवासन हुआ है और इसमें आप देखेंगे रिवर्स माइग्रेशन हुआ है, मतलब एक पुनः प्रवासन मध्य प्रदेश में देखने को मिला है कि जो लोग चले गए थे वापस वो अपने गांव या अपने राज्य वापस लौटे हैं। दोस्तों ये मध्य प्रदेश की स्थिति है, ये हमने इसकी परिभाषा देखी। अब दोस्तों समाधान की बात करते हैं। दोस्तों वैसे प्रवासन पूर्ण रूप से कोई खराब नहीं है, किसी दूसरी जगह पर अच्छा अवसर मिलेगा तो लोग जाते हैं, लेकिन दोस्तों उससे होता क्या है, एक अस्थिरता आती है, राज्य को मानव पूंजी का नुकसान होता है, राज्य को आय का नुकसान होता है और ये राज्य की जिम्मेदारी है, उनकी जवाबदेही है कि लोगों को उनके घर के निकट ही सारी सुविधाएं मिलें। दोस्तों इसीलिए जैसा कि हमने देखा समाधान के रूप में जो विकेंद्रीकृत विकास है, जो डिसेंट्रलाइज्ड डेवलपमेंट है, वो किया जाना चाहिए। इसका मतलब ये है कि राज्यों के जिले स्तर पर, गांव के स्तर पर विकास किया जाएगा तो लोगों के प्रवासन को के लिए उनको बाध्य नहीं होना पड़ेगा। दोस्तों उससे एक बात और है कि शिक्षा, स्वास्थ्य, चिकित्सा ग्रामीण स्तर पर दी जाए जिससे भी प्रवासन रुकेगा। दोस्तों विवाह उपरांत प्रवासन आम बात है, उसके लिए कोई विशेष कोई समाधान नहीं है, किंतु जो आर्थिक सामाजिक पहलू हैं उनके कारण यदि कोई प्रवासन होता है तो उसको रोकने का प्रयास किया जाना चाहिए और जो लोग वापस आए हैं उनके रोजगार की व्यवस्था भी की जानी चाहिए। दोस्तों इन सभी बातों से हमारा उत्तर संपूर्ण बनेगा। दोस्तों यहाँ पे एक बात आप ऐड कर सकते हैं, वो ये है पूरा मॉडल का। हमने पिछले वीडियोस में पूरा मॉडल की बात की थी। पूरा मॉडल क्या है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने मॉडल दिया था कि ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी जो सुविधाएं हैं उनको उपलब्ध कराया जाए, इसे पूरा मॉडल कहा गया। दोस्तों इस मॉडल से भी क्या होगा आप देखेंगे, जो प्रवासन है, जो अनचाहा प्रवासन है, जो मजबूरी में किया गया प्रवासन है, वो रुकेगा। अगर स्वैच्छिक रूप से हो, बेहतर चीजें मिलती हो, अलग बात है, किंतु आमतौर पे हम देखते हैं कि विकासात्मक परियोजनाओं से, भूमि के हड़प जाने से या किसी पर्यावरणीय नुकसान से, ऐसा भी हुआ है दोस्तों कि जलवायु परिवर्तन से खेत खलिहानों की उत्पादकता में गिरावट आई, जिसके कारण भी लोगों को शहरों में जाकर रहना पड़ा, जो प्रवासन है, और वहां पर वो लोग अब मजदूरों के रूप में काम कर रहे हैं, वो शहरी गरीबों के रूप में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। दोस्तों ये सरकार के लिए एक उचित नैतिक परिवर्तन नहीं माना जाएगा, इसीलिए लोगों को उनके आवास के निकट ही लाभ दिया जाए। दोस्तों ये हमारे उत्तर का पार्ट बन सकता है और ये अतिरिक्त जानकारी भी हो गई कि आप प्रवसन के इस चैप्टर में, इस उत्तर में पूरा मॉडल की बात करें या आप रर्बन मिशन की बात करें जो हमने पिछले वीडियोस में किया है कि 2014-15 से rurban R U R B A N mission शुरू किया गया कि ग्रामीण क्षेत्रों में भी शहरी जो लाभ है वो दिए जाएंगे। दोस्तों इसे रर्बन मिशन कहा गया है। दोस्तों इसके साथ ही हमारा ये उत्तर समाप्त होता है। हमने सारी बातें इसमें कर ली हैं और दोस्तों हम आगे बढ़ेंगे और हम दूसरे उत्तर की बात करेंगे जिसका क्वेश्चन हमारे सामने है, मध्य प्रदेश के आर्थिक विकास में जन वित्त की भूमिका की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। दोस्तों यहां भी आपको 100 शब्दों में उत्तर देना है कि कैसे आर्थिक विकास में, मध्य प्रदेश के आर्थिक विकास में जनवित्त, पब्लिक फाइनेंस की भूमिका पे हमें चर्चा दोस्तों करनी है। दोस्तों आपको एक आलोचनात्मक विवेचना करनी है, एक सूक्ष्म विवेचना करनी है, दोनों पक्षों को रखना है, इसके सकारात्मक पहलू भी बताने हैं और इसकी जो समस्याएं हैं उनको भी दोस्तों आपको उजागर करना होगा, जिसके बाद ही आपका उत्तर दोस्तों बनेगा। दोस्तों यहाँ पे आप देखिए, अगर हम कंसेप्ट की बात करते हैं, पब्लिक फाइनेंस का मतलब क्या हो गया? इसका मतलब है सरकार के द्वारा जो वित्त पोषण किया जाता है वो हमारा क्या है? पब्लिक फाइनेंस है। सरकार दोस्तों बजट के माध्यम से धन उपलब्ध कराती है किसी भी परियोजना को विकसित करने में। दोस्तों आर्थिक विकास का मतलब क्या है? अगर किसी राज्य में बेहतर रोजगार का अवसर हो, कृषि का विकास हो, उद्योग का विकास हो, निर्यात का विकास हो, इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास हो, दोस्तों इन सबसे मिलकर क्या बनेगा? ये सभी आर्थिक विकास के घटक बन जाते हैं। ये सभी क्या हैं? इकोनॉमिक डेवलपमेंट के घटक बन जाते हैं। इकोनॉमिक डेवलपमेंट अगर कोई कहेगा इन सब की वृद्धि होगी तो हम क्या बोलेंगे कि देश में इकोनॉमिक डेवलपमेंट है। दोस्तों पहली बात तो ये, इन सभी में सरकार के वित्त की भूमिका पे हमें चर्चा करनी है। हमें ये बात करनी है कि कैसे बजट जो हमारा टूल है, एक हथियार है, तो कैसे राज्य का बजट या केंद्र द्वारा प्रदान की गई सहायता जो मध्य प्रदेश को मिलती है, कैसे राज्य बजट और केंद्र द्वारा सहायता से राज्य में आर्थिक विकास होगा। दोस्तों ये हमारा प्रश्न है। तो पहले इस प्रश्न की हम बात करें दोस्तों, प्रश्न ये है कि कैसे केंद्र या राज्य के द्वारा वित्त पोषण से राज्य में आर्थिक विकास होगा, ये हमारा प्रश्न है। यहाँ पे आप देखें दोस्तों कि राज्य का अपना बजट है, मध्य प्रदेश राज्य का अपना बजट है और राज्य को केंद्र से भी काफी राशि का आवंटन होता है। इन दोनों को आप मिला देंगे, इन दोनों को मिला देने से आप देखेंगे कि राज्य में अगर हम ये कह सकें कि हाँ इंफ्रास्ट्रक्चर है, शिक्षा है, रोजगार है, कृषि है, इनका या इनमें प्रगति हुई है दोस्तों, तो उसका हमें विश्लेषण करना है कि क्या रोल है। दोस्तों आइए शुरू करते हैं। दोस्तों आप देखें, अगर हम लोक वित्त की बात करें, पब्लिक फाइनेंस की बात करें, राज्य बजट और केंद्र द्वारा सहायता से राज्य में कृषि के क्षेत्र में साख का निर्माण होता है, जिसको हम क्रेडिट कहते हैं। दोस्तों कृषि में इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे सिंचाई परियोजना है उसका विस्तार होता है, तो साख का निर्माण हो, सिंचाई परियोजना हो, इन सब के लिए वित्त का होना अत्यंत ही आवश्यक है। दोस्तों पहली बात तो ये। दूसरी बात दोस्तों आप देखें, अगर हम उद्योगों की बात करें तो उद्योगों के लिए बिजली परियोजनाओं का विस्तार, परिवहन का विस्तार तो सरकार ही करेगी। तो बिजली परियोजनाएं हैं, परिवहन है या अन्य अवसर हैं, उद्योगों को बहुत प्रकार से खनन चाहिए होता है या अयस्क चाहिए होता है दोस्तों, तो खदानों का विकास है, बिजली का विकास है, परिवहन व्यवस्था का विकास है। दोस्तों ये सारे विकास कौन करेगा? ये राज्य सरकार का वित्त पोषण से ये चीजें बनेंगी जिनसे उद्योग दोस्तों चलेंगे। दोस्तों सरकार के वित्त पोषण से कौशल विकास केंद्र बनाए जाएंगे, जिसको हम कहते हैं स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स। दोस्तों वित्त से ही क्या होगा आप देखें, अगर हम इस बिंदु को देखें दोस्तों, वित्त से ही, अब जैसे मान लीजिए इंदौर है, तो इंदौर को एक निर्यात या उत्कृष्ट निर्यात केंद्र बनाया गया है।
दोस्तों, निर्यात के लिए भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी तो राज्य सरकारें ही अपने वित्त पोषण से बनाती हैं। तो यहां देखें आप कि अगर इंदौर एक उत्कृष्ट निर्यात केंद्र है तो राज्य में या राज्य सरकार द्वारा जो लोक वित्त है, लोक वित्त दिया जाएगा, उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, गलियारे बनेंगे, सड़कें बनेंगी, बिजली का उत्पादन होगा, कृषि का विकास होगा। दोस्तों, तब जाके तो क्या होगा, किसी राज्य में आर्थिक प्रगति होगी। तो आप देख सकते हैं कि बजट में जो आवंटन किए जाते हैं दोस्तों उनसे आर्थिक प्रगति होती है। लेकिन दोस्तों एक बात समझने वाली यह है कि सब कुछ अच्छा है ऐसा नहीं है। कभी-कभी दोस्तों क्या होता है, लोकवित्त के अकुशल प्रबंधन से आर्थिक प्रगति का मार्ग रुक जाता है या आर्थिक प्रगति का मार्ग बंद हो जाता है। दोस्तों देखिए कैसे, अगर लोक वित्त का अकुशल प्रबंधन हो तो क्या होगा। दोस्तों मध्य प्रदेश की बात करें तो सबसे नवीनतम बजट के अनुसार मध्य प्रदेश में जो राजकोषीय घाटा है वो राज्य के सकल राज्य घरेलू उत्पाद का लगभग पांच प्रतिशत है। दोस्तों ये काफी ज्यादा माना जाएगा, साढ़े तीन परसेंट तक होता तो भी ठीक मानते, किंतु पांच प्रतिशत दोस्तों मध्य प्रदेश के ऊपर एक बड़ा राजकोषीय घाटे का बोझ माना जाएगा। दोस्तों इससे होगा क्या, अगर राज्य पहले से घाटे में है तो ये समझिए आप कि आने वाले वर्षों में जो लोक वित्त है उसकी क्षमता आर्थिक विकास के लिए काफी भारी पड़ेगी। एक बात तो ये। दूसरी बात, ऐसी स्थिति में दोस्तों होता क्या है कि सरकार उद्योगों पर कर लगाती है, जिससे आम जनता या उद्योगों पर उसका वित्तीय बोझ दोस्तों पड़ता है। अगर कर सरकार बढ़ाती है और कर लगाती है दोस्तों, उससे होगा क्या कि आम जनता पर वित्तीय बोझ बढ़ता है, वो वित्तीय बोझ उनके लिए या उनकी आर्थिक प्रगति के लिए बाधा बन जाता है। दोस्तों इसीलिए अगर आपका लोक वित्त चूंकि इतने सारे लाभ लेके आता है, ये बात स्पष्ट हो गई कि लोक वित्त ये सारे लाभ को लेकर आएगा। दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास हो, कौशल विकास हो, उद्योग हो, बिजली परियोजना हो, परिवहन हो या औद्योगिक गलियारे हों, ये बिना राज्य की भूमिका के संभव नहीं है। राज्य की भूमिका के लिए राज्यों को धन की आवश्यकता होती है दोस्तों। लेकिन अगर ये लोक वित्त अकुशल रहेगा तो सरकार घाटे में रहेगी, सरकार के ब्याज का भुगतान ज्यादा रहेगा और उस घाटे और ब्याज के भुगतान से आगामी वित्तीय वर्ष में जो हमें विकास करना था उसका मार्ग हमारा बंद रहेगा। दोस्तों उसके अलावा सरकार जनता के ऊपर अलग अलग प्रकार के बिजली का बिल है उसके माध्यम से हो या कोई अधिशेष हो, कोई ऐसा कर हो, उनके माध्यम से कर की वसूली करेगी और वो दोस्तों आर्थिक विकास के मार्ग में एक बहुत बड़ा बाधा बन के उत्पन्न आए होगा। दोस्तों इसीलिए आप देखें यहाँ पर हमने इस प्रश्न को अगर उत्तर करना है तो यहाँ पे हमने ये बात की है कि पब्लिक फाइनेंस क्या है। दोस्तों हमने इसकी बात की है। दोस्तों हमने पब्लिक फाइनेंस को देखा और ये भी देखा कि आर्थिक प्रगति क्या होती है। दोस्तों यहां पर हमने बजट की बात की है और हमने आर्थिक प्रगति को समझा है। दोस्तों इन दोनों के लिंक में राज्य बजट यदि प्रॉपर हो, जैसे मान लीजिए केंद्र सरकार भी राज्य सरकारों को आवंटन देती है वित्त आयोग की सिफारिश पर। अब ऐसा होता है कि केंद्र के पास मान लीजिए घाटा पहले से ज्यादा हो तो केंद्र भी राज्यों को बहुत पर्याप्त फंड दे नहीं पाती, उससे भी उनका विकास रुक जाता है। दोस्तों यदि फंड दे भी दिया जाए किंतु उसका मिसयूज हो, मान लीजिए अकुशल प्रबंधन हो या दुरुपयोग हो, दोस्तों उससे क्या होगा, इस साल तो पैसा मान लीजिए खर्च हो गया किंतु आगामी वर्ष में जो राज्य है वो उस संकट से जूझेगा और उनके पास पर्याप्त धन नहीं रहेगा अपने विकास को करने के लिए। दोस्तों एक बात तो ये हो गई। अब दोस्तों इसके उत्तर, हमने कंसेप्ट की बात पूरी कर ली, अब इसके उत्तर पे आते हैं कि उत्तर में क्या लिखेंगे। दोस्तों प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के आर्थिक विकास में लोक वित्त की भूमिका की आलोचनात्मक विवेचना आपको करनी है सौ शब्दों में। दोस्तों यहां पर एक रिकमेंडेड है कि हम जब उत्तर लिखें हम एक परिचय लिखते हैं, उसके बाद हम अपने उत्तर का मुख्य बॉडी लिखते हुए उसका निष्कर्ष भी इस पे लिखते हैं। दोस्तों करीब 15-20 शब्दों में रिकमेंडेड है कि आप अपना परिचय लिखें और 15-20 शब्दों में ही आप अपने निष्कर्ष को समेटें। इस हिसाब से आपको 60 से 70 शब्दों में ही अपने उत्तर का मुख्य भाग लिखना है। दोस्तों यहां पर चूंकि प्रश्न है कि आर्थिक विकास में लोक वित्त की भूमिका क्या है, इसीलिए सुझाव यह रहेगा कि आप परिचय में आर्थिक विकास का तात्पर्य देते हुए ये बताएं कि ये विकास जो है ये रोजगार सृजन, कृषि विकास, उद्योगों का विस्तार, परियोजनाओं का निर्माण आदि से मिलकर बना है। दोस्तों आपको यह बताना होगा कि आर्थिक विकास दरअसल क्या है, वो रोजगार, कृषि, उद्योग, परियोजना, इन सभी के विस्तार से मिलके बनता है आर्थिक विकास। दोस्तों ये आपका ये ये चीज आपकी पहली परिभाषा या आपका परिचय बनेगी। दोस्तों यहां से आपका उत्तर शुरू होगा कि आपने बता दिया कि आर्थिक विकास से आप क्या समझते हैं। उसके बाद दोस्तों आएगा कि कैसे आप बताएंगे इन सभी परियोजनाओं के लिए, इन सभी विकास के पहलुओं के लिए लोक वित्त का महत्व निम्न बिंदुओं से देखा जा सकता है। पहला दोस्तों, पहला क्या होगा? पहला यह होगा कि लोक वित्त होगा तो किसानों को पर्याप्त साख मिलेगी, लोन मिलेगा, किसान क्रेडिट कार्ड से धन मिल पाएगा। लोक वित्त होगा तो सिंचाई परियोजना के लिए पर्याप्त धन खर्च किया जा सकेगा। दूसरा बिंदु, पब्लिक फाइनेंस के माध्यम से हम परियोजनाओं को अमल कर सकेंगे, चाहे बिजली परियोजना है या परिवहन परियोजना है, गलियारों का निर्माण है। राज्य के ऊपर दोस्तों यदि घाटा कम रहता है, मान लीजिए किसी राज्य का लोक वित्त मजबूत है, घाटा कम है, तो उस राज्य में निवेश भी आता है, उस राज्य को आवश्यकता पड़ने पर ऋण मिल जाता है। अगर राज्य पहले से ही बहुत अधिक कर्ज में है, ऋण में डूबा हुआ है, तो वैसी स्थिति में आमतौर पर होता यह है उस राज्य को कोई और निवेशक ऋण नहीं देगा। केंद्र सरकार भी बहुत हद तक उनके नए ऋणों पर लगाम लगा देती है, कोई ना कोई शर्त लगा देती है। दोस्तों इसीलिए आप देख सकते हैं कि परिवहन, गलियारे हों, बिजली परियोजना के लिए वित्त चाहिए। दोस्तों वित्त होगा तो राज्य सरकारें अपने मानव पूंजी का विकास कर सकती हैं, ह्यूमन कैपिटल का विकास कर सकती हैं, जिसमें शिक्षा, रोजगार और कौशल विकास केंद्र भी क्या है, शामिल है। दोस्तों यदि हमारे पास लोक वित्त है तो हम उत्कृष्ट निर्यात केंद्र का निर्माण कर सकते हैं और उससे हम राज्य से निर्यात भी कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हमारा हो गया पहला पहलू, एक बड़ा पार्ट। और इस सकारात्मक पहलू को दोस्तों आप चाहें, क्योंकि हमें यहां पर सकारात्मक पहलू लिखने हैं, तो बॉडी आपकी शुरू होती है, हमने परिचय लिख दिया पंद्रह बीस शब्दों का। दोस्तों बॉडी में आप देखिए चालीस शब्दों का आप सकारात्मक पहलू लिखें और बीस शब्दों में आप जो इश्यूज हैं लोक वित्त के लोक वित्त की समस्याओं का भी वर्णन अवश्य करें। तो हमने देखा यहाँ पर कि लोक वित्त की समस्या है, अकुशल प्रबंधन है, तो घाटा बहुत ज्यादा है और कर लगाने की प्रवृत्तियां हैं जो निवेशकों के लिए या उपभोक्ताओं के लिए एक समस्या बन के सामने आती हैं। दोस्तों इसलिए आप यहाँ पर घाटों की बात करें, सरकार के द्वारा कर की बात करें, और अगर पहले से घाटा ज्यादा है तो ऋण भी, ऋण की प्राप्ति भी आमतौर पे दोस्तों मुश्किल हो जाएगी राज्य के लिए। दोस्तों 20 शब्दों में हमने समस्या की बात की, 40 शब्दों में जो भी लाभ हैं हमने उसकी बात भी यहाँ पर कर ली है। इन दोनों को दोस्तों मिला देंगे तब हमारी बॉडी बन जाएगी। तो अंत में दोस्तों निष्कर्ष क्या होगा? निष्कर्ष होगा कि राज्यों के ऊपर एफआरबीएम अधिनियम के अनुपालन को महत्व दिया जाए। देखिए हम जानते हैं, हमने पहले भी देखा है कि 2003 में संसद ने एक कानून पारित किया, वित्तीय जवाबदेही और बजट प्रबंधन अधिनियम, fiscal responsibility and budget management act, राज्यों के और केंद्र के वित्तीय घाटे को सीमित करने का लक्ष्य रखती है और राज्यों को उसी वित्तीय घाटे की सीमा में अपने खर्च करने होते हैं, अपने राजस्व को बढ़ाने के प्रति काम करना होता है। दोस्तों इसीलिए आप देखें कि एफआरबीएम अधिनियम जो है, ये अधिनियम अगर हम पालन करते तो राज्य के वित्त की स्थिति मजबूत होती है। और हम यहाँ पर दोस्तों बात कर सकते हैं कि राज्य को अभी वित्त आयोग की सिफारिश के अनुसार, वित्त आयोग की सिफारिश के अनुसार भी कुल राशि में से 7.5% वित्त की उपलब्धता होती है। 7.5% दोस्तों वित्त इनको यहां से मिलता है। वित्त आयोग की सिफारिश जो पैसा केंद्र राज्यों में बांटता है उसका 7.5% मध्य प्रदेश को दोस्तों दिया जाता है। दोस्तों इससे भी मध्य प्रदेश के वित्त की पोजीशन को मजबूत किया जा सकता है। दोस्तों इन सुझावों से एफआरबीएम अधिनियम का अनुपालन हो और वित्त आयोग की सिफारिश में इजाफा किया जा सकता है, जिसके माध्यम से राज्य के वित्त की स्थिति को मजबूत किया जा सकता है, जिससे दोस्तों राज्य का वित्त राज्य के आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करेगा। दोस्तों ये हमारा उत्तर रहा, हो गया। और हमने उत्तर में अतिरिक्त बातें कर ली हैं, एफआरबीएम की बात कर ली है या हमने बात कर ली है वित्त आयोग की सिफारिश आदि की। दोस्तों इससे हमारा उत्तर समाप्त होता है। दोस्तों ये था हमारे दोनों प्रश्नों पे एक विस्तृत चर्चा। दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में और अन्य प्रश्नों पे बात करेंगे। धन्यवाद।
पीसीएस परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस दिस वीक। ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे DRISHTI PCS चैनल पर प्रसारित होता है।